नमस्कार दोस्तों, मैं rajendra mandloi फिर से आपका हमारे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि हमारे इस चैनल के माध्यम से class 12th की जो आपकी टेक्स्ट बुक है उस टेक्स्ट बुक को हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है। Hindi explanation साथ में उसके क्वेश्चन आंसर भी हमने कंप्लीट करवा दिए हैं। उन वीडियोस को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। अब लेसन नंबर 11 तक हमने workbook को भी कंप्लीट कर दिया था। आज के इस वीडियो में हम lesson number 12 the value of man की exercise करेंगे और वो भी workbook की। workbook के भी पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। ठीक है दोस्तों, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास हमारे इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखिए, ये value of man workbook की बात कर रहे हैं हम। <clears throat> 11 चैप्टर हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। तो पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं वर्ड पावर में। Given below are some crimes, नीचे क्राइम्स की लिस्ट दी गई है। कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, इस टेबल को कंप्लीट करना है। One is done for you as an example, एक उदाहरण के तौर पर आपके लिए प्रस्तुत है। Consult a dictionary if necessary, यदि यदि ज़रूरी हो तो आप डिक्शनरी का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, पहले कॉलम में है क्राइम, क्रिमिनल, वर्ब और डेफिनेशन। जैसे टेररिज्म, इसका जो क्रिमिनल होता है मतलब जो अपराध करने वाला है उसको टेररिस्ट कहते हैं, और वर्ब है टेरराइज, ठीक है, और इसकी डेफिनेशन है using violence for political end, है ना, हिंसा करते हैं। अब ये बाकी जो बचे हैं जैसे ब्लैकमेल है, है ना, फोर्जरी है, असॉल्ट है, पिक पॉकेटिंग है, इसके लिए नेक्स्ट स्लाइड में हम चलेंगे। यहाँ पर पहले का तो हमने अभी डिस्कस कर ही लिया था। अब दूसरा है ब्लैकमेल। ब्लैकमेल करने वाला जो होता है उसको वो क्रिमिनल बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं ब्लैकमेलर। फिर वर्ब है ब्लैकमेल और इसकी जो डेफिनेशन वो है obtaining money by threatening to harm someone. Threatening का अर्थ होता है धमकी देना, ठीक है, है ना, धम किसी को मनी के लिए चोट पहुंचाना, पैसे के लिए चोट पहुंचाना या उसको धमकी देना, उसको ब्लैकमेल बोलते हैं। फोर्जरी, फोर्जर, ठीक है, क्रिमिनल है, फोर्ज ये इसकी वर्ब है और इसकी डेफिनेशन है someone who makes forged copies. सबसे पहले हम इसके अर्थ को समझ लेते हैं। इसका अर्थ होता है जालसाजी करना, जालसाजी करना, नकल करना। जैसे उदाहरण के तौर पर नोट, नकली नोट बनाना, नकली नोट बनाना मतलब असली नोटों की नकल करना, है ना, इस प्रकार के काम को फोर्जरी कहते हैं। तो someone who makes forged copies, जो नकली कॉपी बनाते हैं उसको क्या कहते हैं, फोर्जरी कहते हैं। अगला है असॉल्ट। असॉल्ट का अर्थ होता है हमला करना। असॉल्टर, ये क्रिमिनल हो गया और ये इसकी वर्ब हो गई। अटैकिंग समवन वायलेंटली, हिंसक रूप से आक्रमण करना। अगला है पिक पॉकेटिंग। पिक पॉकेटिंग का अर्थ होता है जेब, जेब कतरना, जेब काटना। पिक पॉकेट या फिर पिक पॉकेटर ये इस क्रिमिनल को कहते हैं, और पिक पॉकेट ये है जेब काटना। और इसकी डेफिनेशन है a thief who steal things of pocket, एक व्यक्ति या एक चोर जो जेब से पैसे निकालता है या जेब काटता है, जैसे बैग है, स्पेशली इन क्राउड, है ना, और वो भी कब, स्पेशली इन क्राउड, भीड़ में। मगिंग, मगिंग मग, है ना, इसको मगर भी पढ़ सकते हैं, M U G E R, है ना, attacking a person and steal their money, ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब क्वेश्चन नंबर टू की ओर चले तो क्वेश्चन नंबर टू में आपके लिए वर्ड दिए गए हैं, तो इनके आपको अलग अलग अर्थ बताना है। आप आपकी टेक्स्ट बुक सामने, आपकी जो workbook सामने रखें और उसमें आप क्वेश्चन आंसर को देख सकते हैं। मैंने आपके लिए यहाँ पर वर्क किया है, तो देखते हैं ना इन शब्दों के अर्थ अलग अलग किस प्रकार से हैं। जैसे है adept, A D E P T, इसका अर्थ होता है एक्सपर्ट, मतलब विशेषज्ञ। एडॉप्ट, एडॉप्ट का अर्थ होता है टेक टू एन आइडिया और कस्टम, किसी विचार को अपना बना लेना, ठीक है। अगला है adapt, A D A P T, make suitable, मतलब अपनाने योग्य, अपनाने योग्य बनाना, है ना। तो ये तीनों में डिफरेंस है, थोड़ा सा स्पेलिंग का डिफरेंस रहता है और बाकी अर्थ भी अलग अलग है। दूसरा वर्ड दिया गया है बर्थ। बर्थ का अर्थ होता है प्रोसेस ऑफ बीइंग बोर्न, मतलब जन्म लेना। और berth, B E R T H, berth का अर्थ होता है sleeping place in a train, सोने की सीट। जैसे ट्रेन वगैरह में हम आपने देखा है कि एक बैठने की सीट होती है और एक सोने की सीट होती है, तो जो सोने स्लीपिंग की सीट होती है उसको बर्थ बोलते हैं। अगला है question word number third, beneficial, मतलब हेल्पफुल, सहायता, है ना, फ़ायदेमंद या लाभकारक। बेनिफिशिएंट, इसका अर्थ होता है helping people and doing good acts, सहायता करने वाले व्यक्ति को बेनिफिशिएंट कहते हैं। अगला है liar, L I A R, someone who tells lie, एक व्यक्ति जो कि झूठ बोलता है उसको लायर कहते हैं। फिर है lawyer, L A W Y E R, a person who practices law, मतलब एक व्यक्ति जो कि कानून की पढ़ाई करता है, प्रैक्टिस करता है, उसको वकील कहते हैं और अंग्रेजी में उसको लॉयर कहते हैं। फिर है lyre, L Y E R, इसका अर्थ होता है a stringed musical instrument. String का अर्थ होता है धागा, क्या अर्थ होता है? धागा। और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का अर्थ होता है वाद्य यंत्र। तो एक ऐसा वाद्य यंत्र जिसमें धागा हो, जैसे गिटार होती है, एक तार वाला वाद्य यंत्र। अगला है लूज मतलब होता है फ्री नॉट टाइड अप, मतलब ढीला ढाला जिसको हम बोल सकते हैं। एक और लूज होता है जिसका अर्थ होता है to become unable to find something, मतलब किसी वस्तु को खो देना या फिर ना पा सकना, है ना, जिसको हम पा नहीं सके उसको लॉस कहते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला है combine the following pairs of sentence using the coordinating conjunction given in the box, जैसे अदरवाइज और therefore, neither nor, either or, not only but also, both and as well as. ये सब क्या है, इनको बोलते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। ठीक है, तो यहाँ पर ये कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं, माफ़ कीजिएगा, इन दो ए, एक क्वेश्चन के लिए दो सेंटेंस दिए गए हैं, इनको हमें जोड़ना है। जैसे पहला है hurry up you will miss the show, जल्दी करो अन्यथा तुम शो को मिस कर दोगे। तो यहाँ पर अदरवाइज आएगा, अदरवाइज का अर्थ होता है अन्यथा। Hurry up otherwise you will miss the show. अगला है he is ill he can not go to the office, वह बीमार है वह ऑफिस नहीं जा सकता। तो यहाँ पर देयरफॉर आएगा, दोनों के बीच में वह बीमार है इसलिए वह ऑफिस नहीं जा सकता, तो देयरफॉर का अर्थ होता है इसलिए। अगला बढ़ते हैं, I took meat I took eggs, मैं, मैंने मांस का टुकड़ा लिया या मांस लिया, मैंने अंडे लिए। तो यहाँ पर बोथ और एंड का प्रयोग होगा। I took both meat and bread, यहाँ पर ब्रेड लिखा हुआ है और यहाँ पर एक तो बात एक ही है, एक भी लिख सकते हैं यहाँ पर। तो बोथ एंड दोनों का जोड़ा होता है। ठीक है, आगे जब भी हम ग्रामर स्टार्ट करेंगे तो और भी डिटेल में इनको पढ़ने का प्रयास करेंगे। आगे बढ़ते हैं। He teased her he slapped across his face. Teased का अर्थ होता है चिढ़ाना, परेशान करना, बदतमीजी करना। उसने उसको बद-, बदतमीजी से बात की, उसको चिढ़ाया, इसलिए उसने उसके मुंह पर एक थप्पड़ मारा। स्लैप, स्लैपिंग का अर्थ होता है थप्पड़ मारना। तो लड़के ने लड़की को छेड़ा या फिर उसको परेशान किया तो उसने उसको थप्पड़ जड़ दिया। तो he teased her therefore she slapped. Therefore का अर्थ होता है इसलिए। अगला बढ़ते हैं, we dropped in on your yesterday you were not at home. हमने तुम्हें कल घर पर ड्रॉप किया परंतु तुम वहाँ नहीं थे। तो यहाँ पर बट का प्रयोग होगा, लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है इसमें, यहाँ पर बट दिया हुआ नहीं है, दिया है तो वो नॉट ओनली बट आल्सो दिया है, स्पेशल अलग से कोई बट नहीं दिया है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो आंसर आएगा वो बट आएगा। ठीक है, बाकी अगला पढ़ते हैं।
छठा है Bagdiram works in shop, he studied in a school. Bagdiram एक दुकान में काम करता है, वह स्कूल में अध्ययन करता है। तो देखते हैं Bagdiram not only works in a shop but also studies in a school. तो नॉट ओनली बट आल्सो का इसमें प्रयोग हुआ है। इस प्रकार की ग्रामर के हमने बहुत से वीडियोस हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किए हैं। उन वीडियोस को यदि आपने नहीं देखा है तो उन वीडियोस को आप ज़रूर देखें। और इसी लेसन के और भी एक पैराग्राफ बचा हुआ है, उस पैराग्राफ को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर भी हमें देना है, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम उसको हल करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। workbook को जैसे ही हम कंप्लीट करते हैं, अब इसके बाद छः लेसन और इसके बचे हुए हैं, जैसे ही हम इसको कंप्लीट करते हैं उसके बाद में हम आपके बचे हुए ग्रामर, राइटिंग स्किल, आपके जो भी चीज़ें टॉपिक बचे हुए हैं उनको हम कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास हमारे इन वीडियोस को प्लीज़ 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 शेयर करना ना भूलें। Thank you very much for watching. Please take care of yourself.